बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों एसएससी जीडी 2024 की तैयारी करने वाले सभी युवागण, सभी विद्यार्थियों के लिए इस यूट्यूब चैनल के द्वारा रामानुजाचार्य सीरीज शुरू की गई है। इस रामानुजाचार्य सीरीज में फर्स्ट वीडियो के अंदर हम आज मैथमेटिक्स के क्वेश्चन देखते हैं। अगर आप एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं तो इन क्वेश्चन को आपको करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो आपके लिए सिलेक्ट किए जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, सीता ने किसी परीक्षा में 180 अंक प्राप्त किए और वह 30 प्रतिशत अंक से फेल हो गई। यदि परीक्षा का उत्तीर्णांक 30 प्रतिशत हो तो परीक्षा का कुल पूर्णांक क्या होगा? ये क्वेश्चन है दोस्तों। सीता ने कितने अंक प्राप्त किए? 180 और वह 30 अंक से फेल हो गई। यहाँ 30 प्रतिशत उत्तीर्णांक है, ये प्रतिशत नहीं है दोस्तों, ये क्वेश्चन में मिस प्रिंटिंग लिखा हुआ है। ये कितना है? ये ओनली फॉर 30 लिखा हुआ है, 30 अंक लिखा हुआ है, 30 अंक से वो क्या हो गई? फेल हो गई। तो अब देखो दोस्तों, सीता के 180 अंक तो आए, अगर 30 अंक और आती तो सीता पास होती। मतलब ये ना दोस्तों, 180 अंक तो उसके आए, अगर 30 अंक और आते उसके तो वो पास हो जाती, फेल नहीं होती, ठीक है ना। इसका मतलब 180 और 30 उसके कितने नंबर आने चाहिए थे? 210 नंबर आने चाहिए थे, तब जाके वो पास होती। और 210 नंबर का मतलब क्या है? उत्तीर्णांक कितना है दोस्तों? उत्तीर्णांक है आपका 30 प्रतिशत। तो या तो आप परसेंटेज में बोलें तो दोस्तों ऐसे बोल सकते हैं 30 प्रतिशत, ठीक है ना, 30 प्रतिशत बोल सकते हैं, या आप बोल सकते हैं दोस्तों 180 उसके नंबर आए, 30 और आती तो वो पास होती, मतलब 210। इसमें कोई डाउट है क्या दोस्तों? या तो आप 30 प्रतिशत बोलें या दोस्तों आप 210 बोलें, दोनों बराबर। मैथमेटिक्स में अपना एक ही रूल है कि जो चीजें हैं उसको अपने को बराबर रखना है और बराबर रखने के बाद एक का मान आपको ज्ञात करना है। इसमें कोई डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। 30 प्रतिशत दो सौ दस के बराबर है, यहाँ से एक प्रतिशत का मान निकालेंगे दोस्तों तो ये हो जाएगा 210 बटा में 30। अब जीरो से जीरो कैंसिल आउट करें आप, तीन एकम तीन और सात तिया इक्कीस। दोस्तों एक प्रतिशत का मान कितना है? सात। एक प्रतिशत का मान कितना है दोस्तों? सात है। अब दोस्तों जब एक प्रतिशत का मान आपका सात आ चुका है, एक प्रतिशत का मान आपका कितना है दोस्तों? सात है। तो अब हमें क्या करना है? कुल पूर्णांक ज्ञात करना है। तो दोस्तों कुल पूर्णांक कितना होता है? कुल पूर्णांक होता है सौ। जब अभी हमने देखा एक प्रतिशत का मान कितना आया था? सात, तो कुल पूर्णांक सौ प्रतिशत होता है। तो सौ प्रतिशत का मान जब एक का मान दोस्तों सात है तो सौ का मान दोस्तों कितना हो जाएगा? सौ से गुणा कर देंगे तो दोस्तों हो जाएगा आपका सात सौ। इसका मतलब दोस्तों कुल पूर्णांक कितना है उस परीक्षा का? सात सौ है। आई बात समझें। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों स्क्रीन पे, श्याम ने किसी परीक्षा में 240 अंक उसके आए जो उत्तीर्णांक से 24 नंबर ज्यादा थे। यदि किसी परीक्षा में उस उत्तीर्णांक 36 प्रतिशत है तो कुल पूर्णांक क्या होगा? दोस्तों उत्तीर्णांक कितना है? 36 प्रतिशत। जो जिस बच्चे के 36 प्रतिशत नंबर आएंगे वो पास होगा, ये तो परसेंटेज में। अब नंबर कितने आने चाहिए? श्याम के दोस्तों दो सौ चालीस नंबर आए, ठीक है, कितना है दोस्तों? 240 नंबर आए और उसके 24 नंबर ज़्यादा आ गए। किससे? उत्तीर्णांक से। जितना परीक्षा का उत्तीर्णांक रखा गया था उससे 24 नंबर ज़्यादा आ गए। तो इसका मतलब उत्तीर्णांक कितना होगा दोस्तों? 24 इसमें से घटा देंगे तो उत्तीर्णांक आ जाएगा ना। बात आई क्या समझे कि आपके नंबर ज़्यादा आ गए, ये तो नहीं है ना कोई कोई बच्चा है उसको बस ओनली पास मार्किंग लाना है, ये जरूर यही थोड़ी होता है। नंबर ज़्यादा आते हैं तो पास मार्किंग नंबर जो थे 240 में से उसके 240 टोटल आए और 24 ज़्यादा आए। इसका मतलब 36% जो नंबर थे वो 240 में से 24 घटा देंगे दोस्तों तो 16 आएंगे। कितना आएगा दोस्तों? 16, 216 आएगा। बात आई क्या समझे? तो जैसे ही आप एक प्रतिशत का मान निकालेंगे दोस्तों तो 216 बट्टा में 36, 216 बट्टा में 36। दोस्तों आपको याद होगा 216 जो है, 216, 216 और 36 का जब डिवाइडेशन करेंगे ना, 36 का 6 से गुणा करते हैं तो 216 आता है। एक प्रतिशत का मान कितना है दोस्तों? 6 आया है। एक प्रतिशत का मान कितना है दोस्तों? 6 है। आपसे क्या पूछा गया है? कुल पूर्णांक पूछा गया है। तो दोस्तों कुल पूर्णांक कितना होगा? जब एक प्रतिशत का मान दोस्तों आपका 6 आया है, एक प्रतिशत का मान आपका 6 आया है, तो टोटल प्रतिशत तो 100 होता है ना, कुल पूर्णांक कितना होता है? 100 होता है। तो एक का मान अगर 6 है तो 100 का मान कितना हो जाएगा दोस्तों? 600 रुपये हो जाएगा। कितना होगा? 600 रुपये होगा। तो इस तरह से टोटल पूर्णांक जो है वो आपका 600 आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। है दोस्तों आपका कि पूजा ने किसी परीक्षा में, कलर चेंज कर लेते हैं दोस्तों, ग्रीन ले लेते हैं, ग्रीन की जगह आप ये ले लो, ठीक है दोस्तों। अब देखो, पूजा ने किसी परीक्षा में 20% अंक प्राप्त किए और वह 32% अंक से फेल हो गई। यदि परीक्षा का उत्तीर्णांक 30% हो तो परीक्षा का कुल पूर्णांक ज्ञात करें। दोस्तों ये जो नंबर है वो भी यहाँ मिस प्रिंटिंग लिखा हुआ है, ये 32 है, बेहतर है, कितना है? बेहतर अंक है, परसेंटेज नहीं है, बेहतर अंक है, ठीक है ना, ये समझना आपको। अब देखो, पूजा ने किसी परीक्षा में कितने अंक लिए, ये लेते हैं। पूजा ने किसी परीक्षा में कितने अंक लिए? 20% अंक है प्राप्त किए, ठीक है, और वह बेहतर अंक से फेल हो गई। उत्तीर्णांक 30 था। अगर पूजा के 30% नंबर आती तो पूजा पास होती, पूजा के तो 20% ही नंबर आए, इसलिए पूजा फेल हो गई। और पूजा फेल हो गई कितने से? बेहतर अंक से फेल हो गई। इसका मतलब क्या हुआ? अगर पूजा के 30% आते तो वो पास थी, लेकिन आए नहीं। उसके कितने आए? उसके 20% ही अंक आए। इसका मतलब ये हुआ, ये जो बेहतर अंक है ना, ये बेहतर जो अंक है वो 30% आता, उसके 20 ही आए, इसका मतलब 10% बचा है। ये बेहतर जो नंबर है, अंक है, वो 10% का मान है। कितने का दोस्तों? 10% का मान। बात आई क्या समझ में? 10% बराबर बेहतर है दोस्तों। बात आ रही है क्या समझ में? 20% उसके अंक आए, 30 आने थे, इसका मतलब वो 10% से फेल हो गई। अगर मैं बोलूं परसेंटेज में तो मैं ऐसे बोलूंगा दोस्तों 10% से फेल हुई। अगर मैं नंबर में बोलूं तो दोस्तों मैं क्या बोलूंगा? बेहतर अंक से फेल हुई। मतलब एक है ना, या तो 10% से फेल हुई या बेहतर अंक से फेल हुई, मतलब एक। तो यहां से दोस्तों जब आप 1% का मान निकालेंगे तो आप देखते हैं कि 1% का मान कितना आएगा। तो दोस्तों अगर 10% का मान आपका कितना था, बहत्तर था तो एक प्रतिशत का मान आएगा दोस्तों बहत्तर बटा में दस, बहत्तर बटा दस करोगे दोस्तों तो आएगा सात पॉइंट दो। कितना आएगा? सात पॉइंट दो। और अब टोटल पूर्णांक तो कितना होता है? सौ होता है। टोटल पूर्णांक कितना होता है दोस्तों? सौ प्रतिशत। तो ये सात पॉइंट दो का जब आप सौ से गुणा कर देंगे तो आपको पता है दोस्तों सात सौ बीस इसका राइट आंसर आएगा। कितना आएगा दोस्तों? सात सौ बीस इसका राइट आंसर आएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आज के जो रामानुजाचार्य सीरीज के अंदर हमने मैथमेटिक्स के क्वेश्चन देखे हैं जो एसएससी जीडी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। इसी प्रकार की सीरीज लगातार आपको प्राप्त होगी इसी यूट्यूब चैनल पर। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल के प्रेस को नोट करके रखें ताकि सभी ऑथेंटिक्स खबरें जो हैं और परीक्षा से संबंधित टेस्ट सीरीज और फ्री ऑफ कॉस्ट जो सिलेबस चल रहा है हमारा सीरीज वगैरह वो भी आपको उपलब्ध होती रहे। Thank you. फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। फिर से हम रामानुजाचार्य सीरीज सेकंड लेके आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।